प्रो कबड़ी लीग सीजन 6 के छटे दिन का दूसरा मुकाबला पुनेरी पल्टन और दबंग दिल्ली के बीच खेला गया जिसमें दबंग दिल्ली ने पुनेरी पल्टन को 41-37 के अंदर से हराया तो ये जानते है सोनी पत के मोतिलाल नहरू स्कूल ओफ स्पोर्स में खेले गए इस मुकाबले का पूरा हाल दोनों ही टीमों के भी शुरुआती मुकाबला काटे की टकर का था तीसे मिनट में नवीन कुमार के सुपर रेट के बाद दोनों टीमों का स्कूर 3-3 अंकों से बराबर रहा साथवे मिनट में पुनेरी पल्टन को ओल आउट कर दबंग दिल्ली ने 11-5 से बहत बनाई 25 मिनट में दबंग दिल्ली आल आउट हुई और पुनेरी पल्टन ने एक अंग की बढ़त हासिल की लेकिन अगले ही मिनट में मिराज शेक के रेट के बाद स्कोर 18-18 अंगों से बराबर हुआ इसके बाद पहले हाफ के खतम होने से ठीक पहले नितिन तुमर के सुपर रेट की बदोलन पुनेरी पल्टन 22-20 से आगे रही दूसरे हाफ में भी दोनों टीमों के भी जबर्दस फिटन देखने को मिली 27 मिनट तक पुनेरी पल्टन एक अंग से आगे रही लेकिन अगले ही मिनट में पुनेरी पल्टन ने मुकावले में वापसी करने की पूरी कोशिश की जो नाकाफी साबित हुई इस तरह फुल टाइम तक 41-37 के फानल स्कोर के साथ मुकावला दबंग दिन्ली ने जीता दबंग दिन्ली के लिए सबसे ज़्यादा नवीन कुमार और पवन काद्यान ने साथ साथ अंग हासिल किये वाइपुनेरी पल्टन के लिए नितिन दोमा ने बीस जबकि गिरिश मारुती और संदीप नर्वान ने चार चार अंग बटोरे कल देखिए पहला पंगा तेलकू टाइटन्स वर्सेज यू पी योधा और दूसरा पंगा हरियाना स्टीलर्स वर्सेज यू मुमबा